भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे छत्रपति शिवाजी महाराज की, छत्रपति शिवाजी महाराज की। आज के इस शौर्य संध्या में हमारे बीच उपस्थित भारतीय सेना के सेना प्रमुख general Manoj Pande ji, major general S K Vidyarthi ji, मंचासीन सभी महानुभाव और उपस्थित सभी बहनों और भाइयों, सबसे पहले तो मैं आदरणीय जनरल मनोज पांडे जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि यह शौर्य संध्या आज हमारे नागपुर में आयोजित हुई और हमारी सेना की वीरता से, हमारी सेना की दृढ़ता से हमें परिचित होने का मौका मिला। और वैसे भी हम लोग जानते हैं कि आदरणीय सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे जी, इनकी जन्मभूमि भी नागपुर ही है, तो हमारे लिए यह बहुत ही फक्र की बात है कि भारत की सेना के प्रमुख हमारे नागपुर से है। और आज हमारी सेना का जो रूप हमने देखा है, हम सभी को अपनी सेना पर गर्व है। ये भारत की सेना है जो न रुकती है, न झुकती है, न थकती है, न बिकती है, न डरती है। ऐसी जाबाज सेना हमारे भारत की, और उसी का एक छोटा स्वरूप आज हमें देखने को मिला, इसलिए मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं। और जैसा हम सभी लोग जानते हैं, ये फरवरी का महीना है और आज से पांच साल पहले 26 फरवरी 2019 को हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि यह सहने वाला भारत नहीं है, अगर हमारे ऊपर हमला होता है तो हमारी सेना घुसकर मारेगी। और 26 फरवरी 2019 को हम सभी जानते हैं, हमारे सेना ने बालाकोट में घुसकर एयर स्ट्राइक करते हुए हमारे दुश्मनों को नेस्तनाबूद करके हमारी सेना की ताकत क्या है ये दिखाया था। और दोस्तों, आज तो आत्मनिर्भर भारत की एक आत्मनिर्भर और मजबूत सेना हम देख रहे हैं। एक ऐसा भारत हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में आज तैयार हुआ है, जो अपनी वॉरशिप भी बनाता है, जो अपने वॉर प्लेन्स को भी बनाता है और सब प्रकार के सैन्य उपकरणों को अपने ही देश में बनाता है और एक प्रकार से मजबूत और आत्मनिर्भर इस प्रकार की सेना आज दुनिया में हमने तैयार की है। और हम सभी लोग अपनी सेना पर गर्व भी करते हैं और साथ-साथ हमारी सेना के लिए हमारे देश के दिल में एक बहुत ही बड़ा जज्बा है जो हमेशा देखने को मिलता है। दोस्तों, मैं आज इस मौके पर इतना ही कहना चाहता हूं, हम लोग इस देश में महफूज हैं, ये देश विकसित हो रहा है, हम सभी लोग अपने सपनों को पूरा कर पा रहे हैं क्योंकि हमारी सेना और हमारी सेना के जाबाज अफसर और जवान हमारी देश की सीमाओं को सुरक्षित रखते हैं। इसलिए हम लोग आज महफूज अपने आप को यहां पर पाते हैं। इसलिए ऐसी हमारी सेना को मैं सलाम करता हूं। और ये जो शौर्य संध्या है, ये केवल शौर्य संध्या नहीं है, ये शौर्य वंदना है हमारी सेना के प्रति। और मैं इसके लिए हमारी सारी सेना को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। विशेष रूप से हमारे जनरल मनोज पांडे जी को धन्यवाद देता हूं और नागपुर वासियों को मैं ये आह्वान करना चाहता हूं कि यहां पर ये जो स्वरूप है, उस स्वरूप को देखने के लिए आप सभी लोग जरूर पधारे और विशेष रूप से हमारे विद्यार्थी यहां पर आए और इस रूप को देखकर वे भी अपने दिल में सेना में जाने का एक जज्बा तैयार करें और अपने देश के लिए हम लोग कुछ करने की एक चाह अपने मन में पैदा करें। इसलिए यहां पर आकर देखें जिस प्रकार से हमारे सामने अलग-अलग प्रकार की कवायतें यहां पर हुई, ऐसे सभी हमारे जवानों का मैं बहुत-बहुत स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, उनको धन्यवाद देता हूं। और इस बहुत ही अच्छे कार्यक्रम में मुझे यहां पर सम्मिलित किया गया, निमंत्रित किया गया, इसलिए भारतीय सेना का बहुत-बहुत आभार व्यक्त करते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भारत।